रोहित शेट्टी के डायरेक्शन में बनी और Ajay Devgan starrer movie Golmaal again हर रोज कोई ना कोई रिकॉर्ड बनाती जा रही है। इस मूवी ने इस साल हिंदी में रिलीज हुई मूवी में बाहुबली 2 के बाद कमाई के मामले में दूसरे स्थान पर कब्जा जमा लिया है। मूवी ने इंडिया में अभी तक 143.33 करोड़ का कारोबार कर लिया है और मूवी से जुड़े लोगों को ऐसा लगता है कि मूवी आज 150 करोड़ का आंकड़ा भी पार कर लेगी। मूवी ने कमाई के मामले में शाहरुख खान, सलमान खान और वरुण धवन की मूवी को पछाड़ दिया है। इससे पहले जुड़वा टू साल की सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्मों में से एक थी, लेकिन Golmaal Again इससे भी आगे निकल चुकी है। आपको बता दें कि इसके पहले भी मूवी 100 करोड़ क्लब में शामिल होते ही 100 करोड़ रुपए कमाने वाली पहली हॉरर कॉमेडी मूवी बनी। इससे पहले रिकॉर्ड और किसी दूसरी बॉलीवुड मूवी के पास नहीं था। आपको ये भी बता दें कि मूवी गोलमाल फ्रेंचाइजी की पहली मूवी है जिसने इतनी कमाई की। इसके पहले आई गोलमाल थ्री ने कमाई तो की, लेकिन उसकी लाइफ टाइम कमाई सिर्फ 109 करोड़ पर ही आकर थम गई थी। अब देखना होगा कि ये मूवी 200 करोड़ का आंकड़ा घरेलू में कितनी दिनों में कर पाएगी पार, क्योंकि ये वर्ल्ड वाइड 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी है। और भी खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।